अस्सलाम वालेकुम। आज के इस lecture के अंदर हम human eye structure and function को डिस्कस करेंगे। यानी ये एक डायग्राम मैंने ड्रा कर रखी है नॉर्मल human eye की। इस आई के अंदर कौन कौन सी structures प्रेजेंट हैं और वो structures हमारी आंख को फंक्शनल कैसे बनाती हैं, यानी हम कैसे चीज़ों को देख पाते हैं, ये सारा कुछ इस lecture के अंदर क्लियर करेंगे। So let's get started. हमारी आंख जो है वो तीन लेयर्स से मिलकर बनी होती है। इसमें तीन लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, हर लेयर का अपना स्पेसिफिक function होता है। सो, सबसे जो outer most layer of eye है, यहाँ से ये आप देख पा रहे हैं, दो ब्लैक लाइन के अंदर मैंने ड्रा कर रखी है, ये आउटर मोस्ट जो लेयर है यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, इस लेयर को कहा जाता है स्क्लेरा। स्क्लेरा जो है आउटर मोस्ट लेयर है आई की, और ये ओपेक इन कलर होती है, यानी ये वाइटिश कलर की होती है। तो अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं आंखों की सफ़ेदी की बात कर रहा हूँ। ये जो सफ़ेद नज़र आती हैं आंखें साइड से आपको ब्लैक रीजन को छोड़ के, ये स्क्लेरा जो आउटर मोस्ट लेयर है आई की, इसकी वजह से नज़र आती हैं। और ये ओपेक होती है, इसका कलर वाइट होता है, और ये हमारी आंखों को प्रोटेक्शन, ये लेयर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। इसके अंदर कोलागन प्रोटीन होती है जो कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। सो स्क्लेरा क्लियर हो गया। स्क्लेरा यहाँ पर इन फ्रंट ऑफ आई आकर थोड़ी सी बाहर को उभरती है, बल्गिंग सी इसकी structure होती है, बाहर को निकली होती है, और यहाँ पर ये लेयर ट्रांसपेरेंट हो जाती है और इस लेयर को Cornea कहा जाता है। So in front of eye जो आपका ब्लैक पोर्शन है या ब्राउन है, ग्रीन है, डिफरेंट कलर्स होते हैं आई के, जो iris वाला रीजन है उसके फ्रंट पर ये जो लेयर है ये थोड़ी सी बाहर को निकली होती है और ये ट्रांसपेरेंट इन कलर होती है, यानी इसका कोई कलर भी नहीं होता, और इस लेयर को फिर Cornea कहा जाता है। ओके, ये आउटर मोस्ट लेयर हम डिस्कस कर चुके हैं। अब स्क्लेरा के अंदर इनसाइड द स्क्लेरा एक सेकंड लेयर प्रेजेंट होती है ऑल अराउंड द आई। यहाँ पर रेड कलर में आप देख पा रहे हैं, यहाँ से एक लेयर जा रही है यहाँ तक, यहाँ तक जाती है ये लेयर। इस लेयर को कहा जाता है कोराइड, और ये हाईली वैस्कुलर लेयर है, यानी इसके अंदर ब्लड वेसल्स हैं और ये हमारी आंखों को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है ये लेयर। इसकी वजह से हमारी आंखों के डिफरेंट सेल्स के अंदर एनर्जी जाती है। So second layer is choroid, which is highly vascular layer in which blood vessels are present. ये जो कोराइड लेयर है यहाँ पर फ्रंट पर आकर iris के करीब एक ट्रायंगुलर सी structure बनाती है दोनों साइड पर। यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर भी। इस ट्रायंगुलर structure को कहा जाता है सिलरी बॉडी, और इस सिलरी बॉडी से कुछ मसल्स निकलते हैं, लिगामेंट्स से निकलते हैं, जो हमारी आंखों के Lens को पकड़ लेते हैं और Lens की मूवमेंट को कंट्रोल करते हैं। सो इन मसल्स को कहा जाता है suspensory ligaments. So together ciliary body plus suspensory ligament, ये दोनों मिलकर हमारी आंखों का जो Lens है उसकी मूवमेंट को कंट्रोल करते हैं। और हमारी आंखों का जब Lens मूव करेगा तो डेफिनेटली हम चीज़ों को क्लियरली देख पाएंगे।
दूर हो, दूर दूर वाली चीज़ों को जब हम देखेंगे तो हमारा lens थोड़ा सा चिपटा होगा, जब करीब वाली चीज़ों को देखेंगे तो lens थोड़ा सा ज़्यादा कन्वेक्स हो जाएगा ताकि लाइट को फोकस कर सके onto the retina. So ciliary body plus suspensory ligament lens की मूवमेंट को कंट्रोल करते हैं। ओके, ये होगी सेकंड लेयर। अब इसके अंदर एक थर्ड लेयर होती है, जहाँ पर ब्लू में मैंने ड्रा कर रखी है। ये जो थर्ड लेयर है ये इनसाइड the choroid होती है, अंदर होती है कोराइड के अंदर। ये एक पूरी आई के अंदर ये लेयर प्रेजेंट होती है। इस लेयर को कहा जाता है रेटिना और ये हाईली सेंसिटिव लेयर है, यानी लाइट इसी लेयर पर टकराती है जाकर और इसी लेयर में सेल्स प्रेजेंट होते हैं जो photoreceptor होते हैं, यानी लाइट को रिसीव करते हैं। और लाइट को रिसीव करने के बाद लाइट क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है, यानी एनर्जी है, तो उस एनर्जी को एक्शन पोटेंशियल के अंदर यहाँ पर जो सेल्स हैं वो कन्वर्ट करते हैं और वो एक्शन पोटेंशियल फिर न्यूरॉन्स के साथ अटैच होती है। न्यूरॉन्स उस एक्शन पोटेंशियल को इम्पल्सेस की फॉर्म में ब्रेन तक सेंड करते हैं। सो देखते हैं ये लेयर यहाँ से यहाँ तक आ रही है। यहाँ पर cornea रेटिना के अंदर कुछ सेल्स होते हैं जो हाईली photoreceptor हैं, जिन्हें कॉन्स एंड रॉड्स कहा जाता है। यहाँ पर ये सेल्स हैं। ये सेल्स क्या करते हैं, लाइट जब इन पर टकराती है तो ये एक्टिवेट होते हैं और उस लाइट की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को कन्वर्ट करते हैं इनटू एक्शन पोटेंशियल। और यहाँ पर न्यूरॉन्स वगैरह प्रेजेंट होती हैं और उस एनर्जी को, इस, उस इम्पल्स को न्यूरॉन्स की तरफ भेजते हैं और न्यूरॉन्स मिलकर एक नर्व बनाते हैं। बहुत सारे न्यूरॉन्स मिलकर, न्यूरॉन के एक्सॉन्स मिलकर नर्व बनाते हैं जिसे ऑप्टिक नर्व कहा जाता है। और ये optic nerve direct to the brain attach होती है और यहाँ से सिग्नल फिर क्या करता है, ब्रेन की तरफ ट्रेवल करता है। ब्रेन उन सिग्नल्स को प्रोसेस करता है और हमें बताता है कि आपने क्या चीज़ देखी है। So that is how your eye function. Okay, ये होगी थर्ड लेयर जिसे रेटिना कहा जाता है, जिसमें cones and rod cells present होते हैं जो हाईली photoreceptor होते हैं। अब ज़रा सा फ्रंट ऑफ आई में आ जाते हैं। यहाँ पर एक मसल होता है जिसे iris कहा जाता है। जो आपकी आंखें हम कहते हैं ना different colour of eye, brown होती हैं, ग्रीन होती हैं, ब्लू होती हैं, ब्लैक होती हैं, ये इसी iris की वजह से होती हैं। Iris एक मस्कुलर बॉडी है, मस्कुलर structure है और ये पिगमेंटेड है, पिगमेंटेड मसल है। और ये आपकी, इसका function क्या होता है, आपके आंखों के अंदर जो हॉल है जिसे Pupil कहा जाता है उसकी मूवमेंट को कंट्रोल करता है। सो iris क्या है, मसल है जो Pupil की मूवमेंट को कंट्रोल करता है। अब Pupil क्या है, Pupil एक हॉलो स्पेस है। आपकी आंखों के दरमियान जो डार्क ब्लैक कलर का स्पॉट आपको नजर आता है ना, उसे Pupil कहा जाता है। और ये कलर में कैसा होता है, हाईली डार्क होता है। सो इसे मैं ब्लैक कर देता हूँ। ये जो आपको रीजन नज़र आ रहा है ये क्या है, इसे Pupil कहा जाता है। अब ये ब्लैक क्यों नज़र आता है कि बाहर से लाइट आती है, यहाँ यहाँ से आंखों के अंदर एंटर होती है, इस Pupil ये खाली रीजन से एंटर होती है और रिफ्लेक्ट बैक बाहर नहीं निकलती, इसलिए ये वाला रीजन आपको ब्लैक नज़र आता है क्योंकि यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट नहीं हो रही, बाहर नहीं जा रही। सो यहाँ से आई जो है आपकी आंखों के अंदर एंटर होती है और ये रीजन आपको ब्लैक नज़र आता है। सो इस रीजन को Pupil कहा जाता है। अब Iris मसल इसकी मूवमेंट को कंट्रोल करता है, यानी कि जब लाइट बहुत ज़्यादा है तो आपका Pupil सिकुड़ जाता है, Iris मसल आपके कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, छोटे हो जाते हैं, बल्कि रिलैक्स होते हैं, छोटे हो जाते हैं, तो Pupil जो सुराख है वो पतला हो जाता है ताकि कम लाइट आपकी आंखों के अंदर जाए, क्योंकि ज़्यादा लाइट जाएगी तो आंखों को नुकसान हो सकता है। सो जब लाइट लो हो जाएगी, डिम हो जाएगी, तो आपका Pupil जो है वो डायलेट हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, यानी आपके Iris के जो मसल्स हैं वो पीछे चले जाएंगे और Pupil आपका जो है वो बड़ा हो जाएगा, जिसकी वजह से ज़्यादा लाइट आंखों के अंदर जाएगी और ज़्यादा आपको अच्छे तरीके से चीज़ें नज़र आएंगी। So that is how iris and pupil work. इसके पीछे सबसे इंपॉर्टेंट रीजन होता है आई का, जिसे Lens कहा जाता है। इसी Lens की वजह से लाइट फोकस होती है ऑन टू the retina, यानी ये Lens कन्वेक्स शेप का Lens होता है और ये ट्रांसपेरेंट होता है, इसका कलर कोई भी नहीं होता। और यहाँ पर जब लाइट आती है तो ये Lens फोकस करता है उस लाइट को ऑन टू the retina. अब लाइट अगर दूर से आ रही है तो लाइट थोड़ी सी पैरेलल होगी, तो ये कम बेंड करेगा लाइट को ताकि रेटिना पर जाकर ठीक तरीके से हिट कर सके। सो इसकी मूवमेंट को कंट्रोल कर रहे होते हैं ciliary body plus suspensory ligament. और जब आई आप जब दूर की चीज़ें देखते हैं तो आपका जो Lens है वो थोड़ा सा कम कन्वेक्स होता है, और जब आप करीब की चीज़ें देखते हैं ज़्यादा कन्वेक्स हो जाते हैं ताकि लाइट को ज़्यादा बेंड कर सके ऑन टू the retina. सो ये कुछ structures थी जो हमने डिस्कस की। इसके अलावा ये जो आपका Cornea है, Cornea से Lens तक का जो रीजन है, इसके अंदर एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है जिसे Aqueous Humor कहा जाता है। ये फ्लूइड भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है लाइट को हिट करवाने में ऑन टू the retina. इसके अलावा ये जो अंदर वाली हालो स्पेस आपको नजर आ रही है, इसके अंदर भी फ्लूइड प्रेजेंट होता है, इसे विट्रस ह्यूमर कहा जाता है और इस फ्लूइड का भी बहुत इंपॉर्टेंट function है, यानी ये अगर फ्लूइड ना हो तो आपकी आंख जो है पिचक जाए, बंद हो जाए। सो सम टाइम आंख के अंदर लगने की वजह से ये यहाँ से फ्लूइड लीक हो जाता है, तो हम कहते हैं नूर चला गया आंखों का। सो हर एक मैंने structure का नाम दिया है और उसके function देखे हैं, देख लेते हैं। स्क्लेरा एक ओपेक लेयर है जिसका काम है प्रो, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। कोराइड वेस्कुलर लेयर है जो कि नरिशमेंट प्रोवाइड करती है आंखों को। रेटिना सेंसिटिव लेयर है और ये photoreceptor सेल्स इसके अंदर प्रेजेंट है, यानी लाइट को प्रोसेस करवाना इनका काम होता है। Cornea एक लेयर है जो फ्रंट पर प्रेजेंट होती है, ट्रांसपेरेंट लेयर है और ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है Iris को। Iris एक पिगमेंटेड मसल है जो कि Pupil की मूवमेंट को कंट्रोल करता है और Pupil स्मॉल होल है जहां से लाइट एंटर होती है आंखों के अंदर। Lens जो है ये ट्रांसपेरेंट structure है और इस ये इन्वॉल्व होता है लाइट को फोकस करवाने में on to the retina. Aqueous humour एक फ्लूइड है जो कि प्रेजेंट होता है बिटवीन Lens and Cornea और ये लाइट को कंट्रोल करता है। Vitreous humour inside the eye ये एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है और ये प्रोटेक्शन देता है, हमारी आंख को पिचकने से बचा, बचाता है।
Cones and rods ये सेल्स होते हैं photoreceptor सेल्स जो कि रेटिना में प्रेजेंट होते हैं और ये लाइट वेव को कन्वर्ट करते हैं इनटू एक्शन पोटेंशियल ताकि उसकी प्रोसेसिंग हो सके ब्रेन के अंदर। और ऑप्टिक नर्व एक नर्व होती है जो कि सिग्नल्स को ट्रैवल करवाती है, जो लाइट के सिग्नल्स होते हैं उन्हें ट्रैवल करवाती है on to the brain. So that's all for today lecture. Hopefully आपको lecture समझ में आया होगा। नेक्स्ट lecture तक के लिए मुझे इजाज़त है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।